ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आपका मेरे चैनल भक्ति की मूर्ति में स्वागत है। आज मैं rma ekadashi vrat Katha लेकर आई हूँ। एक समय की बात है, धर्मराज युधिष्ठिर श्री कृष्ण से बोले कि हे भगवान, मुझे कार्तिक कृष्ण पक्ष में जो एकादशी आती है उसके बारे में विस्तार से बताइए। तो भगवान श्री कृष्ण बोले, कार्तिक कृष्ण पक्ष में जो एकादशी आती है उसे रमा एकादशी के नाम से जानते हैं। यह बड़े बड़े पापों को नष्ट करने वाली है। इसका महात्म्य इस प्रकार से है। प्राचीन काल में मुचुकुंद नाम के एक राजा थे। उनकी इंद्र के साथ गहरी मित्रता थी और साथ ही साथ यम, कुबेर, वरुण और विभीषण भी उनके मित्र थे। यह राजा बड़ा धर्मात्मा, विष्णु भक्त और न्याय के साथ राज करते थे। उनके एक कन्या थी, उसका नाम चंद्रभागा था। उस कन्या का विवाह चंद्रसेन के पुत्र शोभन के साथ हुआ था। एक समय की बात है, शोभन अपने ससुराल आया हुआ था। उन्हीं दिनों रमा एकादशी भी आने वाली थी। जब vrat का समय आया तो चंद्रभागा मन में सोचने लगी कि मेरे पति अत्यंत दुर्बल हैं और मेरे पिताजी की आज्ञा कठोर है। दसवीं को राजा ने ढोल बजवाकर सारे राज्य में यह घोषणा करवा दी कि एकादशी के दिन कोई भोजन नहीं करेगा। ढोल की सूचना सुनते ही शोभन को अत्यंत चिंता हुई और वह अपनी पत्नी से बोला कि अब मैं क्या करूंगा, मुझे तो किसी भी प्रकार से भूख सहन नहीं होती है, कोई उपाय बताओ। तो चंद्रभागा कहने लगी, हे स्वामी, मेरे पिता के राज में एकादशी के दिन कोई भोजन नहीं करता है, यहाँ तक कि सब जीव जंतु भी भोजन का त्याग कर देते हैं। यदि आपको भोजन चाहिए तो आप कहीं और चले जाइए, अन्यथा आपको vrat करना पड़ेगा। शोभन ने कहा कि मैं vrat अवश्य करूंगा, मेरे भाग्य में जो लिखा होगा वह हो जाएगा। यह सोचकर शोभन ने vrat रख लिया। वह भूख प्यास से पीड़ित होने लगा। जब सूर्यास्त का समय आया तो रात्रि का जागरण होने लगा, जो शोभन के लिए अत्यंत दुखदायी था। सुबह होते होते शोभन के प्राण निकल गए। तो राजा ने सुगंधित लकड़ी से उसका दाह संस्कार करवाया। तब चंद्रभागा ने अपने शरीर को दग्ध नहीं किया और अपने पिता के साथ ही रहने लगी। रमा एकादशी के प्रभाव से शोभन को मंदराचल पर्वत पर धन धान्य से संपन्न देवपुर प्राप्त हुआ। एक समय मुचुकंद में रहने वाले सोम शर्मा नामक ब्राह्मण तीर्थ यात्रा पर गए। उसने वहां शोभन को पहचान लिया और उसके पास गया। तो ब्राह्मण ने पूछा कि ऐसा सुंदर नगर तुम्हें कैसे प्राप्त हुआ? उसने कहा कि रमा एकादशी का vrat करने से मुझे ये सब कुछ प्राप्त हुआ, लेकिन यह नगर स्थिर नहीं है क्योंकि मैंने रमा एकादशी का vrat श्रद्धा, श्रद्धा रहित होकर किया था। यदि आप यह सब वृतांत चंद्रभागा से जाकर कहें तो यह स्थिर हो सकता है। तो उस ब्राह्मण ने चंद्रभागा को जाकर सारा वृतांत बताया। तो चंद्रभागा ने उस ब्राह्मण से पूछा कि यह सब आपने अपनी आंखों से देखा है या सपने में? तो ब्राह्मण ने कहा कि मैंने अपनी आंखों से देखा है। तो चंद्रभागा कहने लगी कि मुझे वहां ले चलो, मैं अपने पति के दर्शन करना चाहती हूँ और मैं अपने vrat के पुण्य से उस नगर को स्थिर बना दूंगी। तो वह ब्राह्मण चंद्रभागा को लेकर मंदराचल पर्वत के समीप वामदेव ऋषि के आश्रम पर गया तो वामदेव जी ने सारी बात सुनकर वेद मंत्रों से चंद्रभागा का अभिषेक किया। मंत्र के प्रभाव मंत्र के प्रभाव से चंद्रभागा का शरीर दिव्य हो गया, उसे दिव्य गति प्राप्त हुई। इसके बाद वह अपने पति के साथ गई। शोभन अपने अपनी पत्नी को देखकर अत्यंत प्रसन्न हुआ। फिर उसने अपनी पत्नी को बाईं तरफ बिठा लिया। चंद्रभागा बोली कि हे प्राणनाथ, आप मेरे पुण्य को ग्रहण कीजिए। मैं जब अपने पिता के घर में थी तो आठ साल की उम्र से यह vrat कर रही हूँ। मेरे एकादशी के vrat के पुण्य के प्रताप से यह नगर स्थिर हो जाएगा और प्रलय के अंत तक रहेगा। इस प्रकार चंद्रभागा दिव्य रूप से पति के साथ आनंद पूर्वक रहने लगी। हे राजन, मैंने यह रमा एकादशी के vrat का महात्म्य बताया है। यह एकादशी का vrat शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष की एकादशियों के समान है। दोनों समान फल देती हैं। जो मनुष्य इस महात्म्य को पढ़ता व सुनता है वे samst papo se छूटकर विष्णु लोक को जाता है। ओम विष्णु देवाय नमः।